दोस्तों सबसे पहले प्रूफ देखिए, hero fincorp कंपनी की तरफ से मेरे को 2 लाख तक का इंस्टेंट Loan दिया जा रहा है और ये पूरे 48 मंथ के लिए है। अगर मैं चाहूँ तो वन क्लिक में इस Loan को अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। और सबसे अच्छा बात यह है कि 2 लाख तक का Loan अप्रूव हुआ है तो ये ज़रूरी नहीं है कि 2 लाख तक ही लेना पड़ेगा, आप इस अमाउंट को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं अपने ज़रूरत के हिसाब से। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको भी सिखाऊंगा कि आप भी किस तरीके से hero fincorp पे Loan अप्लाई कर सकते हैं और इमरजेंसी में Loan ले सकते हैं। दोस्तों हीरो कंपनी भारत का एक बड़ा कंपनी है। हीरो का बाइक आप चलाते होंगे या फिर इसके बारे में जानते होंगे, तो बहुत सारा प्रोडक्ट है हीरो का। तो आज मैं आपको यही सिखाऊंगा कि hero fincorp पर किस तरीके से Loan अप्लाई करके उसे बैंक में लिया जाता है। तो इसके लिए सबसे पहले इनका एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। तो इस एप्लीकेशन का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। hero fincorp का दो एप्लीकेशन है। ये वाला एप्लीकेशन उनके लिए है जो कि हीरो में जॉब करते हैं, जो उनके मेंबर हैं, तो उनको Loan लेना है तो यहाँ पे अप्लाई करेंगे। और अगर आप हीरो कंपनी में जॉब नहीं करते हैं तो आप इस एप्लीकेशन पे Loan अप्लाई करेंगे। तो इसको डाउनलोड करेंगे, उसके बाद ओपन करेंगे। ओपन करते हैं तो परमिशन देना होगा, जस्ट यहाँ अलाउ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ 3-4 बार इसको अलाउ करेंगे। उसके बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, यहाँ पे सभी चीज़ें देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट, उसके बाद इसको हमें फिर से परमिशन देना होगा, यहाँ अलाउ पर क्लिक करेंगे, इसको परमिशन दे देंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, उसके बाद नेक्स्ट, उसके बाद आपके नंबर पर 6 अंक का ओटीपी आएगा, तो ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे, तो ओटीपी को यहाँ पे डाल देंगे। उसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। और वेरीफाई पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे देखिए बताया जाता है कि आप पूरे 3 लाख तक का Loan ले सकते हैं। तो Loan लेने के लिए जस्ट यहाँ गेट नाउ, अब गेट नाउ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले ही हमें बताया जाता है कि आपको कितने पैसों का ज़रूरत है, कितना Loan लेना चाहते हैं। तो यहाँ पे कम से कम पचास हज़ार रुपया और ज़्यादा से ज़्यादा 3 लाख रुपये तक का Loan ले सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने ज़रूरत के हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। तो जैसे मान लीजिए कि मेरे को यहाँ पे 2.5 लाख रुपए तक का अगर ज़रूरत है तो यहाँ पे मैं 2.5 लाख रुपए सेलेक्ट करूँगा। जितना भी ज़रूरत है आप यहाँ पे चूज करेंगे। यहाँ पर देखिए इंटरेस्ट रेट बताया जाता है कि 25% का लगाया जाएगा। तो सभी चीज़ें देख लेंगे। अगर Loan अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई फॉर Loan पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए बताया जाता है कि इस Loan को लेने के लिए 3 स्टेप कंप्लीट करना होगा। सबसे पहले पर्सनल डिटेल, उसके बाद केवाईसी करना होगा, बैंक ऐड करना होगा और ई मैंडेट करके इस Loan को अपने बैंक में ले सकते हैं। काफ़ी इजी प्रोसेस है। चलिए मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाता हूँ। तो जस्ट यहाँ गेट स्टार्टेड, उसके बाद यहाँ पर देखिए फिर से हमें परमिशन देना होगा, तो यहाँ एक्सेप्ट पर क्लिक करेंगे और इसको अलाउ करेंगे।
उसके बाद यहाँ पे हमें कुछ डिटेल देना होगा, तो यहाँ पे आप अपना पैन कार्ड नंबर डालेंगे, यहाँ पे date of birth, term and condition को एक्सेप्ट करेंगे, उसके बाद कंटिन्यू। उसके बाद यहाँ पे हमें अपना पर्सनल डिटेल ऐड करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आप अपना फुल एड्रेस देंगे, यहाँ पे फादर का name, mother name, gender, employment detail में बताएंगे। अगर आप कहीं पे जॉब करते हैं तो सैलरीड पर्सन, नहीं तो सेल्फ एम्प्लॉयड। तो चलिए यहाँ पे मैं सैलरीड पर्सन सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद इंडस्ट्री टाइप बताएंगे। उसके बाद यहाँ पे कंपनी का नेम बताएंगे, किस कंपनी में जॉब करते हैं तो क्या कंपनी का नाम है। उसके बाद यहाँ पे आप अपना मंथली इनकम भरेंगे कि जॉब करते हैं तो महीने का कितना पैसा आपको मिलता है। तो ये सभी चीज़ें ऐड करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट, अब नेक्स्ट करते हैं तो thank you for sharing your personal detail with us, just यहाँ प्रोसीड। उसके बाद ये प्रोसेस में चला जाएगा, your loan application is under process, please wait. यहाँ पे हमारे सिबिल स्कोर के बेस पे, हमारे पैन कार्ड के बेस पे हमें बताया जाएगा कि यहाँ पे हमें कितना तक का लोन मिल सकता है। तो यहाँ पे आपको एक से डेढ़ मिनट तक वेट करना है। अब जैसे ही कुछ देर वेट करते हैं तो यहाँ पर देखिए लाइव प्रूफ हमारे लिए दो लाख तक का लोन अप्रूव हुआ है और ये पूरे अड़तालीस महीने के लिए। तो ये आपके सिबिल स्कोर पे डिपेंड करता है, हो सकता है कि आप इसमें अप्लाई करें तो किसी का इससे ज़्यादा और किसी का इससे कम भी हो सकता है। तो दो लाख तक का लोन अप्रूव हुआ है, आप चाहें तो इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन मैं पूरे दो लाख का लोन अप्लाई करूंगा। तो जस्ट यहाँ प्रोसीड विथ सिलेक्ट लोन पर क्लिक करेंगे। अब उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए बताया जाता है कि अब आपको इनका हीरो के तरफ से इंश्योरेंस लेना होगा। लोन लेने के लिए इंश्योरेंस लेना जरूरी है। तो यहाँ पर देखिए इंश्योरेंस का डिटेल यहाँ पे बताया जाता है कि आपको टोटल प्रीमियम दो हज़ार सात सौ पैंतीस रुपया पे करना होगा, ठीक है। और ये कवर कब तक रहेगा, दो एक दो हज़ार सत्ताईस तक, ठीक है। मतलब ये जो अमाउंट है सत्ताईस सौ पैंतीस रुपया, ये आपके लोन से कट कर लिया जाएगा। अब इसका फ़ायदा क्या है कि जब भी आप लोन ले लेते हैं और आपके साथ अगर कोई भी घटना घटता है, कोई दुर्घटना हो जाता है, तो आपका लोन माफ़ कर दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपके फैमिली से वसूला जाएगा, आपके बच्चों से लिया जाएगा, ये लोन माफ़ कर दिया जाएगा। तो शुरू में ही सत्ताईस सौ पैंतीस रुपये आपको देना होगा। ये इंश्योरेंस है और दो हज़ार सत्ताईस तक ये कवर रहेगा। इसके बीच में अगर कोई भी बात होता है तो लोन माफ़ कर दिया जाएगा और अगर कुछ नहीं होगा तो लोन आपको वापस करना होगा। तो यहाँ पे इंश्योरेंस लेना ज़रूरी है। तो यहाँ पे हमें नॉमिनी ऐड करना होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले नॉमिनी का नेम, नॉमिनी का जेंडर, नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ, रिलेशनशिप में बताएंगे नॉमिनी आपके क्या लगते हैं और नॉमिनी का मोबाइल नंबर, ये सभी चीज़ें डाल करके नेक्स्ट करेंगे। अब नेक्स्ट करते हैं तो यहाँ पर देखिए हम आ जाएंगे लास्ट स्टेप में। यहाँ पर हमें बताया जाता है कि दो लाख तक का लोन लेते हैं तो इंटरेस्ट रेट यहाँ पर देखिए पंद्रह परसेंट का लगाया जाएगा, तो पच्चीस परसेंट और दस परसेंट के बीच में हमें लगाया जाता है। तो यहाँ पे सभी चीज़ें देख सकते हैं, हमारा लोन कब से स्टार्ट होगा और कब जाके ख़त्म होगा, कितना ई एम आई बनेगा, ये सभी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं। तो अगर आप इस लोन को लेना चाहते हैं तो ये फाइनल स्टेप है। तो जस्ट यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें ई मैंडेट सेटअप करना होगा। ई मैंडेट का मतलब इसमें हम अपना बैंक अकाउंट ऐड कर देंगे, जो भी ई एम आई का पैसा है वो हमारे बैंक से ऑटोमेटिक ही करता रहेगा। तो यहाँ पे बैंक अकाउंट ऐड कर देंगे आप अपने डेबिट कार्ड से या फिर इंटरनेट बैंकिंग से।
तो चलिए यहाँ पे ई मैंडेट मैं कंप्लीट करता हूँ। अब जैसे ही ई मैंडेट कंप्लीट करते हैं तो यहाँ पर देखिए कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज आ जाएगा और यहाँ पे बताया जाता है कि हमारा एप्लीकेशन सक्सेसफुल अंडर रिव्यू में चला गया है। अब यहाँ पे hero fincorp कंपनी की तरफ से हम इसमें जो भी डॉक्यूमेंट दिए हैं उसको चेक किया जाएगा। अगर हमारा डॉक्यूमेंट सही होता है तो यहाँ पे लोन अप्रूव कर दिया जाएगा। उसके बाद यहीं पे हमें बैंक अकाउंट ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो हम अपना बैंक अकाउंट ऐड करके इस लोन को अपने बैंक में भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे सक्सेसफुल लोन अप्लाई हो गया। अब आपको कुछ नहीं करना है, अब आपको वेट करना है और जैसे ही लोन अप्रूव होता है तो उसे आप अपने बैंक में भी ले सकते हैं। तो दोस्तों ये तरीका है, इस तरीके से hero fincorp पे लोन अप्लाई कर सकते हैं और उसे बैंक में भी ले सकते हैं।